दोस्तों S P A classes one में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आप देख रहे हैं अपने चैनल को। आज हम खेत का क्षेत्रफल निकालने के बारे में बता रहे हैं। देखिए, ये दिशा होती है, नॉर्थ ऊपर सबसे ऊपर होता है, नीचे जिस तरफ जो आपकी तरफ पेपर में है वो दक्षिण होता है, आपके ऊपर जो है वह उत्तर होता है, दाहिने हाथ पूरब होता है और बाएं हाथ पश्चिम होता है। ये दिशाओं का संकेत है। अब देखिए, यहाँ खेत बनाकर दिया हुआ है। खेत यहाँ है, इसकी भुजा 110 कड़ी है तो ये उत्तरी भुजा है, दक्षिणी भुजा 130 कड़ी है और यह पूर्वी भुजा 80 कड़ी है, पश्चिमी भुजा 70 कड़ी है। तो विषम भुजाओं का क्षेत्रफल निकालना है। क्या निकालना है? विषम भुजाओं वाले खेत का क्षेत्रफल निकालना है। तो देखिए, यहाँ विषम भुजाओं वाले खेत का क्षेत्रफल निकालने को कह रहा है। इनकी भुजाएं बराबर नहीं है, तो इनका क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करेंगे, लंबाई प्लस लंबाई बटे दो कर देंगे, एक औसत की लंबाई हो जाएगी, गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई कर देंगे बटे दो कर देंगे। इस आधार पर एक औसत का निकलता है, एक्यूरेट एकदम नहीं निकलता है, थोड़ा बहुत अंतर आ जाता है, बहुत हल्का सा अंतर होता है। देखिए, अब लंबाई दो दिया हुआ है, एक लंबाई 110 है, दूसरी लंबाई 130 है, दोनों को जोड़ के दो से भाग देंगे तो इनके बीच का एक औसत लंबाई आ जाएगी। चौड़ाई देखिए 80 है, 80 कड़ी है और 70 कड़ी है। अब इनको जोड़ देंगे, यहाँ प्लस का चिन्ह होगा, जोड़ के दो से भाग दे देंगे तो इनकी एक औसत चौड़ाई ज्ञात हो जाएगी। औसत चौड़ाई जब ज्ञात हो जाएगी तो देखिए, जब इन दोनों को जोड़ देंगे लंबाई को, जीरो हो गया, तीन एक चार हो गया, एक एक दो हो गया, दो सौ चालीस बटा दो गुणे ये सत्तर है और ये अस्सी है, एक सौ पचास बटा दो हो गया। देखिए अब आगे इनमें जब भाग दे देंगे तो यह दूरी आ जाएगी, तो एक औसत लंबाई आ गई। भाग देंगे तो 120 एक औसत लंबाई आ गई, 150 में देंगे तो ये पचहत्तर, पचहत्तर ये सब कड़ी में आ रहा है, पचहत्तर कड़ी हो गया। अब अगर गुणा करेंगे तो 120 गुणे पचहत्तर कर दीजिए, तो पाँच सुनाई शून्य और पाँच दूनी दस, पाँच एक कम पाँच, पाँच एक छः। अब देखिए आगे सात सुनाई शून्य, सात दूनी चौदह, सात एक कम सात एक आठ, जोड़ देंगे, छः चार दस हो गया, आठ एक नौ, ये कितना आ गया, नौ हजार कड़ी आ गया। अब ये नौ हजार छोटी छोटी नौ हजार कड़ियाँ आई हैं। तो जो ये नौ हजार कड़ी आया है तो ये नौ हजार कड़ी क्षेत्रफल इसका हो गया, लेकिन ये छोटी छोटी कड़ियों से आया है। जब इस कड़ी को बड़ी कड़ी में चेंज करेंगे तो नौ हजार बटे सौ कर देंगे। सौ इसलिए करते हैं कि इसका जो दाहिने का दो शून्य है वो काउंट में नहीं होता है। जैसे जो लंबाई दी गई है 110 और 130, ये जीरो हटा देंगे तो यह जीरो जीरो से कट गया, आ गया नब्बे कड़ी, इनका क्षेत्रफल आ गया नब्बे कड़ी। अब देखिए दूसरा मेथड क्या है। दूसरा मेथड ये है कि अगर यहाँ पर हम कड़ी बनाकर करेंगे, लट्ठा बनाकर, तो ऊपर वाली जो लंबाई है यह 110 जो लंबाई है वो 11 लट्ठा है, और जो ये 80 है ये 8 लट्ठा है, और यह 13 लट्ठा है, और यह 7 लट्ठा है। अब इस पर क्षेत्रफल एकदम एक्यूरेट वर्ग कड़ी में आएगा, तो उसी आधार पर हल करेंगे। तो देखिए ग्यारह प्लस तेरह बटे दो गुणे आठ प्लस सात बटे दो, अगर हल इनको जोड़ेंगे तो ग्यारह तेरह चौबीस हो गया, चौबीस बटे दो गुणे आठ सात पंद्रह हो गया, पंद्रह बटा दो हल करेंगे तो यहाँ आ जाएगा बारह हो जाएगा, और यहाँ हल करेंगे तो सात दशमलव पाँच आ जाएगा, तो बा गुणा कर देंगे, बारह पचे साठ हो गया और बारह सत्ते चौरासी और छः नब्बे हो गया। यहाँ दशमलव दशमलव लगा दीजिए, नब्बे कड़ी आ गया। तो ऐसे खेत का क्षेत्रफल ऐसे निकालेंगे, लेकिन यह एक दो कड़ी अंतर आता है, एक्यूरेट नहीं आता है। एक्यूरेट के लिए त्रिभुज बनाकर करेंगे बहुत ज़्यादा समय लगेगा। यह औसत के आधार पर निकाला जाता है, लगभग एक दो कड़ी का अंतर होता है, एक दो कड़ी जरीब ऊपर नीचे चलने में हो जाता है। तो इसका क्षेत्रफल ऐसे निकालेंगे, नब्बे कड़ी आ गया। तो ये नब्बे कड़ी लट्ठा के आधार पर आया है, जो दस छोटी छोटी कड़ियों का एक लट्ठा होता है, एक लट्ठा को हम एक कड़ी मान करके हल किए हैं, तो ये नब्बे कड़ी आ गया। इस आधार पर लगाया जा सकता है, क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक एवं सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।